और स्वप्निल गौरखेड़े भी हमारे सहयोगी हमारे साथ जुड़ गए हैं Mahasamund से। जी स्वप्निल।
समाज ये देखेगा प्रधानमंत्री किस प्रकार
आज बिल्कुल Mahasamund लोकसभा सीट पर सुबह सात बजे से ही मतदान जारी है और यहाँ पर आम जनता के साथ जनप्रतिनिधि भी लगातार जो है वो वोट डालने के लिए मतदान केंद्रों तक पहुँच रहे हैं। और यहाँ पर बात की जाए तो यहाँ पर BJP और कांग्रेस में जो है कड़ी टक्कर है। और हमारे साथ Vimal Chopra जो पूर्व विधायक Mahasamund से रहे उनसे बात करेंगे। क्या सिनेरियो देख पा रहे हैं सर, यहाँ पर कांग्रेस BJP में सीधी टक्कर है, किस तरह की स्थिति आप देख पा रहे हैं?
देखिए, कोई टक्कर जो है भारतीय जनता पार्टी के साथ किसी की भी नहीं है। भारतीय जनता पार्टी इतनी आगे है Mahasamund लोकसभा में कि कहीं-कहीं तो ऐसा लगता है कि इस चुनाव में रिकॉर्ड तोड़ मत भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी को मिले और कांग्रेस के प्रत्याशी की जमानत भी जब्त हो सकती है। ये भी एक प्रकार का पिक्चर पूरे लोकसभा में उभर करके आ रहा है।
ये ओबीसी बाहुल्य क्षेत्र है और कांग्रेस ने साहू, यहाँ पर देखा जाए तो साहू समाज के लोग ज्यादा संख्या में हैं, तो ऐसे में क्या कांग्रेस के प्रत्याशी को कोई फायदा मिल सकता है क्या?
देखिए, ये देश का चुनाव है, किसी समाज का चुनाव नहीं है। राष्ट्रवाद, देश की रक्षा, देश का विकास, सबका साथ सबका विकास को लेकर के ये होने वाला चुनाव है। और मैं दावे से कह सकता हूँ कि साहू समाज इतना बुद्धिमान समाज है, इतना समझदार समाज है कि उसने आज तक जाति के आधार पर वोट नहीं किया है। वो ये देखता है कि देश का विकास, राष्ट्र की सुरक्षा और उसका अपना विकास कैसे हो, ये देख करके वो वोट देता है। और जिस प्रकार से देश की हमारी मोदी सरकार ने देश में विकास किया है और चार महीनों में भारतीय जनता पार्टी की विष्णुदेव साय की सरकार ने विकास किया है छत्तीसगढ़ का, वो अभूतपूर्व है। और उसको देख करके साहू समाज भी जो है अपने हिसाब से, अपनी सोच से वोट देगा, किसी के जाति के आधार पर वोट नहीं देगा। और जहाँ तक ताम्रध्वज साहू जी का सवाल है, जब ईश्वर साहू जी के घर में उसके बेटे की हत्या की गई सिर्फ तुष्टिकरण के कारण, जो है गृह मंत्री होते हुए और समाज के बहुत बड़े नेता होते हुए भी वो उसके घर आज तक लगभग एक साल हो रहा है, उसके घर नहीं गए, सांत्वना नहीं दिए। तो ये कोई किसी प्रकार से न तो उनकी सोच मानवीय है न सामाजिक है, इसलिए ताम्रध्वज साहू जी को कोई सामाजिक वोट मिलेगा ऐसा मेरे को नहीं लगता।
मतलब आपका ये कहना है कि साहू समाज जो है वो भाजपा के साथ है, तो क्या टारगेट आप लोगों ने सोचा, कितने वोटों से आप लोग जीत रहे हैं Mahasamund लोकसभा सीट?
मैंने पहले ही बताया कि रिकॉर्ड मतों से आज तक Mahasamund लोकसभा में इतने वोटों से किसी की जीत नहीं हुई होगी और लगभग लगभग कांग्रेस का प्रत्याशी जमानत जब्त के पास वोट जो है उसकी संख्या रहेगी।
अच्छा, राष्ट्रीय मुद्दे को लेकर आप लोग जनता के बीच में जा रहे हैं, साथ ही जो तीन महीने की आ, सरकार में जो काम किया उस मुद्दों को लेकर जा रहे हैं, लेकिन स्थानीय मुद्दों की बात करें Mahasamund की, तो यहाँ पर जो जनता है जो वोट डालने पहुंच रहे हैं उनका ये कहना है कि यहाँ पर बेरोजगारी एक बड़ी समस्या है, उसके लिए कुछ काम होना चाहिए। तो आ, क्या आप लोग इस दिशा में भी कुछ काम करेंगे आगे?
देखिए, देश में यदि आप देखेंगे तो किसी प्रकार की बेरोजगारी नहीं है। और पहले भी केंद्र सरकार की चाहे मनरेगा योजना हो, सभी योजनाएँ उससे लेकर के छत्तीसगढ़ में खुद कांग्रेस की सरकार दावा करते थे कि पॉइंट एट परसेंट बेरोजगारी है। तो जो कांग्रेस चार महीने पहले दावा करती थी वो कहे कि छत्तीसगढ़ में बेरोजगारी है, तो ये हास्यास्पद है। और हम देख रहे हैं कि किस प्रकार से कांग्रेस ने नारा दिया है कि विरासत टैक्स लगाएँगे। आपकी जो संपत्ति है आपके बुजुर्ग के स्वर्गवास के बाद सरकार जब्त कर लेगी, ये इस प्रकार की बात कर रहे हैं। जाति के आधार पर किस जात के पास कितना पैसा है, ये जो है इसकी गणना करने जा रहे हैं। आपका जो विरासत,
स्वप्निल, हम सुन पा रहे हैं Vimal Chopra को, वो ये कह रहे हैं कि यहाँ पर कोई समस्याएँ नहीं है, लेकिन सबसे ज्यादा समस्याओं की अगर बात करें तो वो Mahasamund क्षेत्र में आती है, क्योंकि यहाँ पर अजीत जोगी जीत चुके हैं और कई ऐसे दिग्गज नेता हैं जो केंद्र में मंत्री भी बने, लेकिन उसके बाद भी यहाँ पर शिक्षकों की कमी है, स्कूलों में बड़े इंस्टीट्यूट नहीं है, रेलवे की कमी है, यातायात में परेशानी, यानी कई तरह से यहाँ पर परेशानियों से घिरा है ये वाला क्षेत्र Mahasamund.
Vimal Chopra से इस बारे में सवाल करेंगे। यहाँ पर बात की जाए तो कांग्रेस के जो दिग्गज चाहे वो अजीत जोगी है वो यहाँ से सांसद चुने गए, विद्याचरण शुक्ल सात बार यहाँ से सांसद चुने गए, लेकिन यहाँ पर समस्याएँ का अंबार है। रेलवे का विकास उतने पैमाने पर नहीं हो पाया जितने पैमाने पर होना चाहिए था। बेरोजगारी दूर करने के लिए रोजगार के जो साधन डेवलप करने चाहिए थे वो नहीं हो पाया। तो कई बड़ी समस्याएँ हैं यहाँ पर। स्वास्थ्य की बात करें तो सौ बिस्तरों के अस्पताल को जरूर मेडिकल कॉलेज बनाया, लेकिन बड़े केस को अभी भी रायपुर रेफर किया जाता है। तो बहुत समस्याओं का अंबार है कि यहाँ पर बड़े बड़े दिग्गज जो है सांसद रहे।
देखिए, कांग्रेस के बड़े बड़े दिग्गज सांसद थे, लेकिन उन्होंने यहाँ की जनता के साथ छल किया है, क्षेत्र का शोषण किया है। लेकिन जब से भारतीय जनता पार्टी की सरकार केंद्र में बनी है, रेल की दो लाइन हो चुकी है, तीसरी लाइन जो है उसका काम चालू है, रेलवे स्टेशन का विकास हुआ है, ट्रेनें बढ़ी है, अभी वंदे भारत भी इस रूट पे चालू होने वाली है। हमारा जो रायपुर से लेकर सराईपाली तक का मार्ग था वो चौड़ीकरण होकर फोर लेन हो चुका है। आपका नदी मोड़ से जो उड़ीसा जाने वाली सड़क है वो भी तीन लेन की हो चुकी है। मेडिकल कॉलेज खुला है यहाँ, एग्रीकल्चर कॉलेज Mahasamund में खुला है, नए कॉलेज जो है चिरको में वो भी खुले हैं और इस लोकसभा में चार नए कॉलेज खुले हैं। चाहे आप हर क्षेत्र का विकास देख लें, भारतीय जनता पार्टी के शासन में हुआ है, चाहे वो भारतीय जनता पार्टी का एक अदना सा कार्यकर्ता भी यदि सांसद बना है तो उसने इस क्षेत्र के विकास के लिए दिल्ली में लड़ाई लड़ी है। आज सिकासेर बांध का पानी लाना है, कांग्रेस पांच साल थी, उसके पहले पचास साल और थे, उसने कुछ नहीं किया, लेकिन भारतीय जनता पार्टी की सरकार छत्तीसगढ़ में बनी है और बनते ही जो है वो हमारा सिकासेर का पानी का सर्वे के लिए छह करोड़ की वित्तीय स्वीकृति मिल चुकी है। धमतरी रेल लाइन का बढ़ना हो रहा है, दुर्ग से लेकर के बस्तर तक जो है।
जी स्वप्निल, तो बिल्कुल स्वप्निल, भले ही दावे वादे जरूर किए जा रहे हो लेकिन वो समस्याओं का अंबार जरूर लगा है। सिंचाई की भी बात कर रहे हैं Vimal Chopra, लेकिन सिंचाई की भी यहाँ पर पर्याप्त सुविधाएं नहीं। हमारे।